हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को देखेंगे जो कि आपका 27 फरवरी 2022 के शिफ्ट में पूछी गई क्वेश्चंस हैं, जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पर। और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को हम आप जितना रगड़िएगा उतना आपके लिए बेहतर रहेगा। और बिहार पुलिस की ये स्पेशल बैच मैंने शुरू कर रखा है, इसलिए आपको एकदम एकदम मतलब कह सकते हो तो अमृत की तरह एकदम फ़ायदा करेगा। इसलिए बिल्कुल आप इस वीडियो को ज़रूर पूरा तक देखिए और इस चैनल से जुड़ जाइए, क्योंकि मैं इस पे सिर्फ और सिर्फ बिहार पुलिस के एकदम Bihar Police के एकदम एम से मैं आपको पढ़ाने वाला हूँ। बिहार एकदम बिहार पुलिस 2023 में, मतलब अगर यूँ कह लीजिए तो अगर मैं यूँ कहूँ आपको तो बिहार, Bihar Police Bihar Police 2023 में हम लोगों को मिलकर एकदम सिलेक्शन चाहिए ही चाहिए, एकदम चाहिए जो हो जाए एकदम आपको एकदम मतलब यूँ कह लीजिए, मतलब अगर यूँ कह लीजिए, मतलब अगर यार होता नहीं है, मतलब यूँ कह लीजिए कि मतलब बिहार पुलिस में एकदम सिलेक्शन लेना ही लेना है तो आप जो भी कह लीजिए, मैं बिहार पुलिस में एकदम सिलेक्शन आपको दिलवा के रहूँगा। आप मेरे साथ प्लीज़ लास्ट तक जुड़े रहिएगा, क्योंकि आ, मैं जो यहाँ इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन जो आपको डाल रहा हूँ वो काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, तो आप बिल्कुल जुड़े रहिए मेरे साथ। मैं विकास कुमार स्वागत करता हूँ आप सभी को Laxmi Bigha Wallah यूट्यूब चैनल में। तो चलिए हम इसको सुलझाते हैं बिहार पुलिस के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को। और मैंने देखो यहाँ पे आपको लिख रखा है प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जो कि आपके लिए इम्पोर्टेंट है। तो चलिए अब हम शुरू करते हैं। <clears throat> सबसे पहले जो हमारा क्वेश्चन आता है, कहता है कि सबसे पहले हमारा जो क्वेश्चन आता है, सबसे पहले हमारा क्वेश्चन आता है, कहता है कि कहता है कि 2011 के जनगणना के अनुसार भारत में साक्षरता दर है। तो 2011 के जनगणना के अनुसार आपकी जो भारत में जो तो साक्षरता जो दर था वो 74.04% था, यानी कि ऑप्शन के अब 74.04% तो दे नहीं रखा, इसलिए करेक्ट आंसर कौन हो जाएगा इसके सबसे क्लोज जो रहेगा वो तो आपका 85 नहीं है, 78 भी नहीं है, 73 छोड़िए, 65 भी नहीं है, यानी कि बीच द करेक्ट उत्तर आपका हो जाएगा। क्या होगा कि नहीं होगा? हो जाएगा, एकदम करेक्ट उत्तर आपका जो है हो जाएगा।
अगला नंबर हमारा क्वेश्चन है, कहता है कि आधुनिक, मतलब कह रहा है कि आधुनिक लोकतंत्र के रूप में जाना जाता है। तो आधुनिक लोकतंत्र के रूप में जाना जाता है प्रत्यक्ष लोकतंत्र, शुद्ध लोकतंत्र, प्रतिनिधित्व लोकतंत्र, सामाजिक लोकतंत्र। तो आधुनिक लोकतंत्र, इसका मतलब कि मॉडल डेमोक्रेसी, आधुनिक लोकतंत्र के रूप में जाना जाता है, किसको जाना जाता है? आपका प्रतिनिधित्व लोकतंत्र को जाना जाता है, यानी कि प्रतिनिधित्व लोकतंत्र इज़ द करेक्ट उत्तर आपका हो जाएगा। अच्छा, उसके बाद कहता है कि अमेरिका की खोज किसने की थी? अमेरिका की खोज किसने की? जैसे होता है ना नॉर्थ अमेरिका, साउथ अमेरिका, तो आपके पास चार ऑप्शन है। कहता है Christoph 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 Columbus, Vasco da Gama, Marco Polo, कैस का कैप्सन कुक, कैप्सन कुक। तो अमेरिका की खोज जिसने की थी वो किसने की थी? क्रिस्टोफ कोलंबस ने किया था। किसने किया था? Christoph Columbus is the correct उत्तर आपका हो जाएगा, करेक्ट उत्तर आपका जो है हो जाएगा। अच्छा, क्रिस्टोफ कोलंबस ने, क्रिस्टोफ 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 क्रिस्टोफर कोलंबस ने चौदह सौ बानवे ईस्वी में, मतलब क्रिस्टोफ कोलंबस जिन्होंने अमेरिका की खोज की थी वो चौदह सौ बानवे ईस्वी में खोजा। बी नंबर हमारे ऑप्शन में है वास्को डी गामा, मैंने लिख रखा है वास्को डी गामा। तो वास्को डी गामा भारत और यूरोप के बीच समुद्री मार्ग की खोज करने वाले वास्को डी गामा थे, जो कि भारत को खोज किए थे। वो भारत कब आए? चौदह सौ अंठानवे में आए थे। क्या बोलते थे? चौदह सौ अंठानवे में आए थे। इसका मतलब कि आपका ए इज द करेक्ट उत्तर आपका हो ही गया। अगला नंबर हमारा क्वेश्चन है, कहते कहते है कि राजनीतिक दल आवश्यक है, मतलब राजनीतिक दल हमारे पास क्यों आवश्यक है, मतलब एक्चुअल में क्यों आवश्यक है राजनीतिक दल? तो लोकतंत्र के लिए हमारे जो है वो आवश्यक है, लोकतंत्र के लिए। अगला नंबर हमारा जो है क्वेश्चन कहता है, कहता है कि 1950 के पहले हिंद चीन में कौन से देश शामिल होते थे? मतलब कि 1950, मतलब कि आज़ादी के बाद उन्नीस सौ सैंतालीस में हमारा देश आज़ाद हो गया था। तो 1950 के पहले हिंद चीन में कौन से देश शामिल होते थे? तो कौन से देश शामिल होते थे? वो होते थे आपका जो होते थे वियतनाम होते थे, कंबोडिया होते थे और लाओस होते थे। कौन कौन होते थे? वियतनाम, कंबोडिया और लाओ और आपका जो है कि लाओस होते थे। मतलब कि सरकारी option, option number D is the correct उत्तर आपका जो है हो जाएगा। उसके बाद हमारा अगला क्वेश्चन है, कहता है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक प्राकृतिक परितंत्र नहीं है? तो प्राकृतिक परितंत्र कौन कौन है आपका? तो प्राकृतिक परितंत्र आपका रेगिस्तान आपका जो है, उसके बाद उसके बाद यू का लीजिए, यूँ कह लीजिए तो आपका रेगिस्तान जो है वो प्राकृतिक है, नदी है वो कौन है, क्या है, प्राकृतिक है, वन है वो प्राकृतिक है, बगीचा जो है वो आपका जो है वो छोटे से में एरिया में भी हो जाती है, यानी बगीचा इज़ द करेक्ट उत्तर आपका हो जाएगा। क्या आप समझ पा रहे हो? नहीं समझ पा रहे या तो फिर और कोई भी चीज़ आपको प्रॉब्लम हो रही होगी तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट आप करिए, मैं अब उसका रिप्लाई आपको ज़रूर दूंगा, ये मेरी वादा है आपसे। और अगर मेरी नंबर आप चाहते हैं तो मेरा नंबर है, आ, मेरे नंबर एक्चुअली में आपको चाहिए तब बता सकते हैं, मैं दे दूँगा, कमेंट में भी आपको दे दूँगा। कहता क्वेश्चन कहता है, कहता है किसी राज्य की टीम ने, मतलब कह रहा है किसी राज्य की टीम ने, मतलब कोई सा राज्य 2021 और 22 में विजय हजारे ट्रॉफी का खिताब जीता था। हाँ, मतलब 2021-22 में विजय हजारे ट्रॉफी का खिताब किसने जीता था? तो वो आपका जीता था हिमाचल प्रदेश जीता था, यानी कि Himachal Pradesh is the correct उत्तर आपका हो जाएगा। अगला नंबर हमारा क्वेश्चन है, कहता है कि प्रतिष्ठित लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक, करा करा कि प्रतिष्ठित लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक राष्ट्रीय पुरस्कार 2021 में किसे सम्मानित किया गया था? तो साइरस पूनावाला को प्रतिष्ठित लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक राष्ट्रीय पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया था। किसको किया गया था? किसको किया गया था? साइरस पूनावाला को किया गया था, यानी Cyrus Poonawalla is the correct Uttar, option number B. अगला नंबर हमारा जो क्वेश्चन है वो कहता है कि वो कहता है कि विद्युत बल्ब का तंतु होती है, विद्युत बल्ब का जो तंतु होती है वो किस किस चीज़ की बनी होती है? ऐसा क्वेश्चन पूछता है बिहार पुलिस में, एकदम आप लिख लीजिए, क्वेश्चन पूछेगा ही पूछेगा। और फिर कहता है कि विद्युत बल्ब का विद्युत बल्ब का अगला नंबर हमारा क्वेश्चन है, कहता है कि विद्युत बल्ब का तंतु बना होता, तो विद्युत बल्ब का जो तंतु बना होता है वो किस चीज़ का बना हुआ होता है? वो बता बना हुआ होता है टंगस्टन का बना हुआ होता है। अब यहाँ पे हम समझते हैं, थोड़ी सी मैंने यहाँ पे लिख रखा है, अपनी भाषा में लिख रखा है, बिल्कुल आपको ऑड ना लगे। तो मैं सोचता हूँ कि ये तो अपना एरिया का है, बिहारी का है, तो आप सुन लीजिए कि आपका जो है टंगस्टन का जो <clears throat> टंगस्टन का इस्तेमाल हम लोग बल्ब में इसलिए करते हैं क्योंकि वहाँ पे जो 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 उसकी जो मतलब चूँकि जो टंगस्टन का जो मेल्टिंग पॉइंट जो होती है वो बहुत ही ज़्यादा हाई होती है, मतलब लगभग तीन हज़ार चार सौ बाईस सेल्सियस होती है, समझे। और अगर यूँ कहूँ तो मतलब थोड़ी सी और जान लीजिए, तो मैं आपसे पूछता हूँ कि इलेक्ट्रिक हीटर में किस चीज़ के तार का बना होता है? तो वो होता है नाइ नाइक्रोम का बना हुआ होता है, समझा। तो मैं चाह नहीं चाहता कि आपको भी यार, और मतलब बल्ब में बल्ब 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 में कौन सी, अच्छा एक और क्वेश्चन आपसे पूछता है, कहता है कि बल्ब में कौन सी गैस भरी होती है? <clears throat> तो बल्ब में जो आपका भरी होती है वो भरी होती है और आर्गन भरी होती है। और आर्गन का परमाणु संख्या क्या होती है? आर्गन का परमाणु संख्या आठ होती है बेटा।
आठ होती है और उसका जो चिन्ह होती है वो ए आर होती है। अगला नंबर हमारा जो क्वेश्चन है कहता है कि तारापुर केंद्र, तारापुर केंद्र है। तो तारापुर आपका जो है, मैं आपको बता दूं कि तारापुर जो ये ऑप्शन नंबर आपका दिया हुआ है तापी शक्ति, उसके बाद दिया गया आणविक शक्ति, पवन शक्ति, सौर शक्ति। तो आपका जो राइट आंसर क्या हो जाएगा, आप आपका आणविक शक्ति हो जाएगा। तारापुर जो तारापुर महाराष्ट्र में है, जो कि परमाणु संयंत्र है। तारापुर कहाँ है आपका? महाराष्ट्र में है। तो आपका करेक्ट उत्तर आपका हो जाएगा। निम्नलिखित में से भारतीय सशस्त्र बलों के पहले चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ कौन थे? हाँ, कर रहा है क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से भारतीय सशस्त्र बलों के पहले चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ कौन थे? General Bipin Rawat, general Karambir Singh, air marshal Rakesh Kumar Bhadrau Bhadauria या तो फिर नन होगा। तो आपका करेक्ट उत्तर कौन हो जाएगा? आपका बी इज द करेक्ट उत्तर हो जाएगा। बिपिन रावत जो थे, जनरल बिपिन रावत, वो chief of the defence staff, chief of chief of the defence staff के पहले सशस्त्र बलों में काम कर चुके थे और हालांकि अब वो नहीं है, एक एरोप्लेन क्रैश में उनकी डेथ हो चुकी है। तो उस जगह पे आप एक सेकंड आ चुके हैं जो कि अभी फ़िलहाल में है। सी डी एस हैं अनिल कुमार सिंह चौहान थे। तो आप इस बात को समझ सकते हैं, आपका जो है वो करेक्ट उत्तर हो जाएगा। उसके बाद आपका जो है अगला हमारा होता है कि संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय कहाँ स्थित है। संयुक्त राष्ट्र संघ जिसको हम लोग जिसको हम लोग कहते हैं जिसको हम लोग कहते हैं यू एन ओ कहते हैं। क्या कहते हैं? यू एन ओ कहते हैं। चलिए अब हम इसको सुलझाते हैं। करा कि संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय जो है वो कहाँ है? संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय जो है वो कहाँ है? तो संयुक्त राष्ट्र संघ का जो आपका जो मुख्यालय है वो कहाँ है? न्यूयॉर्क में, क्योंकि अमेरिका में तो न्यूयॉर्क में ही होना चाहिए था।
उसके बाद कहता है कि पेरिस, पेरिस में, पेरिस, पेरिस में किसका जो अच्छा यूएनए की स्थापना जो कब हुई थी, तो 24 अक्टूबर 1945 को हुई थी। यूएनए की स्थापना कब हुई थी? 24 अक्टूबर 1945 को हुई थी। अच्छा, अगर आपसे पूछता है कि पेरिस में किसका मुख्यालय, तो पेरिस में आपका यूएनईएससीओ का मुख्यालय है। कहाँ है? आप समझ पा रहे हैं, U, U N E S C O. यहाँ पे अगर आपको दिख रहा होगा तो आप आ, समझ सकते हैं कि आपका जो U N E S C O, U N E S C O का जो क्या है, U N E S C O का, का मुख्यालय कहाँ है? आपका जो है वो पेरिस में। अच्छा, अगर अगर आपसे पूछता इसी जगह पे कि आपका जो है वो पेरिस, मतलब कि पेरिस का तो मैंने आपको बताया, लंदन में किसका मुख्यालय, तो लंदन में आपका I am ओ का मुख्यालय है, I am ओ का मुख्यालय लंदन में। फिर पूछता है कि जिनेवा, जिनेवा में किसका मुख्यालय है, तो डब्ल्यू एच ओ <clears throat> क्या हो जाएगा, W H O, W T O, W T O World Trade Organization. उसके बाद में होता है डब्ल्यू I P O, फिर आता है I L O. इसका मुख्यालय जो है वो कहाँ है? जिनेवा में है। तो आप कल के डेट में ये पूछा कि न्यूयॉर्क में किसका मुख्यालय है, तो न्यूयॉर्क में यू एन ओ का मुख्यालय है, जिसकी स्थापना 24 अक्टूबर 1945 को हुई थी। पेरिस में किसका मुख्यालय, तो पेरिस में U N E S C O का मुख्यालय है। लंदन में किसका मुख्यालय, तो लंदन में I am ओ का मुख्यालय है। जिनेवा में किसका मुख्यालय, तो जिनेवा में आपका W H O, W T O, World Health Organization, W I P O, I L O का मुख्यालय है। क्या आप समझ पा रहे हो? अगर आप समझ पा रहे हैं। उसके बाद हमारे पूछा कहता है कि हीमोग्लोबिन वर्णक पाया जाता है, मतलब हीमोग्लोबिन वर्णक पाया जाता है आर बी आई में, आर बी सी में, प्लेटलेट्स में, डब्ल्यू बी सी में, मोनोसाइटस, मोनोसाइटस में। तो हीमोग्लोबिन वर्णक पाया जाता है किसमें? आर बी सी में। किसमें? R B C is the correct उत्तर हो जाएगा। इसके बारे में चलिए हम कुछ देखते हैं कि हीमोग्लोबिन वर्णक जो पाया जाता है वो पाया जाता है आपका जो आरबीसी में। हीमोग्लोबिन, हीमोग्लोबिन में हीमो और ग्लोबिन होता है। क्या क्या होता है? हीमो जो होता है और ग्लोबिन जो होता है, हीमो और ग्लोबिन होता है। क्या आप समझ पा रहे हैं? जिसमें ग्लोबिन प्रोटीन होता है। ग्लोबिन जो होता है वो क्या होता है? एक तरह के प्रोटीन होता है। और हीमो जो होता है वो कलर के लिए रिस्पॉन्सिबल होती है। आरबीसी का अगर पूछेगा कल के डेट में कि आरबीसी का जीवन काल कितना होता है, तो वो 20 से 120 दिन होती है। क्या होती है? 20 से 120 दिन होती है। और डब्ल्यूबीसी रोग प्रतिरोधक क्षमता को अच्छा बनाता है, मतलब डब्ल्यूबीसी जो है वो रोग प्रतिरोधक क्षमता को वो अच्छा बनाता है।
आरबीसी को अच्छा बनाता है, जिसका बायोलॉजिकल नेम मतलब डब्ल्यू डब्ल्यू बी सी का बायोलॉजिकल नाम नेम होती है, क्या होती है? Leukocytes, L E L E U K O C Y T S, leukocyte. जो हमारे ब्लड, जो हमारे बॉडी में ज़्यादा बड़ा बढ़ जा, जो हमारे बॉडी में ज़्यादा आकर बढ़ जाती है तो ल्यूकोनीमिया क्या हो जाती है, यहाँ पे मैंने लिख रखा है ल्यूकोनीमिया नामक बीमारी हो जाती है। और जो ब्लड जो जो ब्लड कैंसर जो होता है वो उसी को हम लोग कहते हैं। उसके बाद प्लेटलेट्स का बायोलॉजिकल नेम क्या होती है? थ्रोम्बोसाइट होती है, T H R O M B O C Y T E S, thrombocyte. उसके बाद आरबीसी का बायोलॉजिकल नेम होती है इरिथ्रोसाइट। आरबीसी का जो बायोलॉजिकल नेम होती है क्या होती है? E R Y T E R E R Y T H R O C Y T S, erythrocyte होती है। क्या आप समझ पा रहे हैं? तो आगे हम लोग चलते हैं, इसमें तो मैंने आपको बता ही दिया। उसके बाद कहती है कि वर्तमान बिहार विधान परिषद के अध्यक्ष कौन थे? मतलब वर्तमान, वर्तमान में बिहार, वर्तमान में, हाँ, वर्तमान, वर्तमान बिहार विधान परिषद के अध्यक्ष कौन थे? वर्तमान, वर्तमान बिहार विधान परिषद के अध्यक्ष, अध्यक्ष कौन थे? तो वर्तमान बिहार विधान परिषद के अध्यक्ष जो थे, वर्तमान बिहार विधान परिषद क्या बोल रहा है, वर्तमान बिहार विधान परिषद के अध्यक्ष जो थे वो कौन थे आपका? मनोरमा देवी, अवधेश नारायण सिंह, सर्वेश कुमार, देवेश चंद्र ठाकुर जो थे। तो वर्तमान बिहार विधान परिषद के अध्यक्ष कौन थे? तो देवेश चंद्र ठाकुर जो थे। अगला नंबर हमारा क्वेश्चन है, कहता है कि कहता है कि प्रथम विश्व युद्ध की शुरुआत किस, प्रथम विश्व युद्ध की शुरुआत किस वर्ष हुई थी? अठारह सौ पचासी में, अठारह सौ पैंतालीस में, सत्रह सौ चौदह में, उन्नीस सौ चौदह में, उन्नीस सौ पैंतालीस में। तो प्रथम विश्व युद्ध जो हुआ था वो चौदह उन्नीस सौ चौदह से उन्नीस सौ अठारह तक चला था। उसके बाद में आपका जो सेकंड वर्ल्ड वार जो हुआ था वो उन्नीस सौ उनचालीस से उन्नीस सौ पैंतालीस तक हुआ था। क्या आप समझ पा रहे हैं? उसके बाद है अनुवान अनुवांशिकी अनुवांशिकी के जनक किसे माना जाता है? तो अनुवांशिकी के जनक मेंडल जीजे के माना जाता है, मेंडल जीजे के। इन्होंने इन्होंने सबसे पहले मतलब कि अनुवांशिकी जो अनुवांशिकी का जनक जो बोला जाता है, इन्होंने सबसे पहले पेड़ पे मतलब पौधे पे एक एक्सपेरिमेंट किए थे।
अगला क्वेश्चन हमारा कहता है कि स्वयं सहायता समूह में ऋण संबंधी अधिकांश निर्णय लिए जाते हैं। तो अधिकांश निर्णय जो लिए जाते हैं वो सदस्यों के द्वारा लिए जाते हैं। और स्वयं सहायता समूह बैंक एक माइक्रो प्रोडक्ट है जो कि जो कि जो कि नवाडा ने लाया था, जो कि नवाडा ने लाया था उन्नीस सौ बानवे ईस्वी में। क्या आप इस बात के एग्री कर रहे हैं? और जिसमें मिनिमम जिसमें मिनिमम जो लोग हैं वो दस लोग हैं, दस लोग गरीबों लोग हैं। और पृथ्वी का कुल कितना भाग जो कि पानी से ढका हुआ है वो है सेवेंटी फाइव परसेंट पानी से ढका हुआ।